हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आज हम जिनकी बात कर रहे हैं उनका नाम है actress Tabu. ये अपने करियर में बहुत सारे Filmfare अवार्ड और नेशनल अवार्ड जीत चुकी हैं। और एक बात और आपको बता दूं कि इनको फिल्म जगत में आने का एक संयोग हम कह सकते हैं, क्योंकि इनके परिवार के जो लोग थे वो चाहते थे कि ये सरकारी नौकरी कोई कर लें या पढ़ाई लिखाई में आगे जाएं, लेकिन इन्होंने फैसला किया मुंबई आने का। और अजय देवगन जो कि इनके बचपन के कॉलेज के समय में इनके साथ पढ़ते थे, तो उन्हीं से प्रभावित होकर इन्होंने फिल्म में आने का सोचा। और Filmfare अवार्ड कुछ ट्रू फैक्ट्स इनके बारे में आज हम रखेंगे आपके सामने। पसंद आए तो चैनल को दम लगा के SUBSCRIBE SHARE COMMENT करिएगा। विजय पथ मूवी से अजय देवगन के साथ ही शुरुआत किया और इसके लिए लक्स न्यू फेस के लिए इन्हें Filmfare अवार्ड से सम्मानित किया गया। और विजय पथ में अजय देवगन के साथ काम किया डैनी डेंजोंगपा ने। आप कमेंट करेंगे तो उनके ज़रूर हम आपको डायलॉग्स बताना चाहेंगे। साल उन्नीस सौ पंचानवे में इन्हें पहला Filmfare अवार्ड मिला था विजय पथ मूवी के लिए। इसी फिल्म से चर्चा में आ गई थी, लाइमलाइट में आ गई थी। Virasat movie, Anil Kapoor mister perfectionist कह सकते हैं, जब तक परफेक्ट नहीं हो जाते तब तक ये शॉर्ट करते हैं। Filmfare अवार्ड विनर के तौर पर क्रिटिक्स का बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड के लिए इन्हें Filmfare अवार्ड से सम्मानित किया गया। विरासत में एक ज़बरदस्त पत्नी की भूमिका निभाई है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इन्हें दूसरा Filmfare अवार्ड मिला अनिल कपूर जी के साथ काम करते हुए। हुतुतु, सुनील शेट्टी और नाना पाटेकर। नाना पाटेकर को तो आप जानते हैं, जिस फिल्म में रहते हैं हिट होना तय है। और सुनील शेट्टी भी बेहतरीन है। क्रिटिक्स का बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड जीत लिया था Filmfare की तरफ से हुतुतु नाम की इस बेहतरीन मूवी में। ज़बरदस्त एक्टिंग किया है साल 2000 में, यानी कि चौरानबे पंचानबे से इनका करियर चला और एक समय में ये हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस थी। अस्तित्व मूवी की अगर हम बात करें तो इसमें ये महिला प्रधान मूवी है, यानी कि इसमें Tabu का जो किरदार है वो बहुत ज़्यादा बड़ा तौर पे दिखाया गया है। इसके लिए भी क्रिटिक्स के द्वारा बेस्ट एक्ट्रेस का Filmfare अवार्ड इन्होंने अपने नाम कर लिया है। साल था 2001, महिला प्रधान मूवी में अपने नाम Filmfare और एक बार जीत लिया। अस्तित्व मूवी। चीनी कम, साठ साल के ऊपर के एक पुरुष के साथ रिलेशनशिप में, यानी इस फिल्म में ऐसा दिखाया गया है Tabu जी अमिताभ बच्चन के साथ रिलेशनशिप में है। इसके लिए भी क्रिटिक्स का बेस्ट actress Filmfare अवार्ड से इन्होंने अपने नाम कर लिया था और इस मूवी के लिए इन्हें Filmfare अवार्ड से सम्मानित किया गया साल 2008 में। ज़बरदस्त एक्टिंग की है। अमिताभ बच्चन के साथ एक्टिंग करते हुए इन्होंने Filmfare अवार्ड जीता, बड़ी बात है अपने आप में। हैदर मूवी जो कि शाहिद कपूर के साथ इन्होंने भूमिका निभाई है, इसके लिए इन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का Filmfare अवार्ड से सम्मानित किया गया। भूमिका अच्छी थी, किरदार भी ज़बरदस्त था, लोगों ने तारीफ़ ही बहुत ज़्यादा किया, इसीलिए इन्हें Filmfare ने इन्हें सम्मानित किया था। हैदर मूवी के लिए साल 2015 में ज़बरदस्त एक्टिंग किया, इन्होंने नमूना पेश किया था और ये खूंखार बेहतरीन एक्ट्रेस तो हैं ही। एक रिकॉर्ड इनके बारे में बताना चाहता हूँ कि चार बार बेस्ट एक्ट्रेस का क्रिटिक्स अवार्ड जीतने वाली इकलौती bollywood की एक्ट्रेस हैं Tabu.
पहला फ़िल्म जो फैक्ट हम आपके सामने रख रहे हैं, चार बार बेस्ट एक्ट्रेस का क्रिटिक्स अवार्ड जीत चुकी हैं। 2011 में उस समय की प्रेसिडेंट प्रतिभा सिंह पाटिल ने इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया था 2011 में, जो कि भारत देश का चौथा हाईएस्ट उच्च पुरस्कार माना जाता है। ये बात हमने बताई आपको Tabu बेहतरीन एक्ट्रेस के बारे में। हम आपको बता दें कि इन्होंने डिफरेंट लैंग्वेज में फिल्म किया है, तेलुगु, तमिल, मलयालम, बंगाली, मराठी, कई सारी भाषाओं में फिल्म को इन्होंने अपने जलवे दिखाए हैं। फिल्मों में बहुत सारी भाषाओं में इन्होंने फिल्मों को करके एक तरह से धरोहर प्रदान किया है। हम आपको बता दें कि Tabu Tabu जी जो हैं वो नीस हैं एवरग्रीन एक्ट्रेस शबाना आजमी की। शबाना आजमी के अगर नेशनल अवार्ड आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बीते ज़माने की बेहतरीन एक्ट्रेस हैं, एवरग्रीन एक्ट्रेस। अंधाधुन मूवी 2018 में जब रिलीज होती है तो कंगना रनौत ने एक बात कही, I think last year Tabu ji gave an amazing performance in Andhadhun, I am floored what she has done. मतलब कंगना रनौत ने कहा कि इतना ज़बरदस्त एक्टिंग इन्होंने किया था Tabu ने कि मैं तो कह सकती हूँ ऐसा अमेजिंग परफॉर्मेंस कोई नहीं कर सकता, मैं तो उसे देखकर पूरी तरह फ्लैट हो गई, कंगना ने बात कही। अब आपको एक लव स्टोरी बताता हूँ कि अजय देवगन के साथ ये कॉलेज में पढ़ती थी और उन्हें दिलो जान से बहुत चाहती थी, लेकिन क्योंकि हमको लगता है शायद कास्ट का प्रॉब्लम था या धर्म का कुछ समस्या था, इसीलिए अजय देवगन ने इनसे शादी नहीं किया। उन्होंने काजोल को अपना हमदम बस बना लिया था, तो Tabu ने भी कसम खा ली कि कभी शादी नहीं करेंगे। इसलिए इंटरव्यू में उन्होंने कहा था मैंने अजय देवगन की वजह से शादी नहीं की। अगर आपको हमारी ये थोड़ी सी भी पहल अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE, SHARE और COMMENT करिएगा। आप अपना प्यार दिखाइए, हम अपना काम करते रहेंगे। LOVE YOU हमारे चैनल पर आने के लिए। Next video coming soon. Thank you a lot.